Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं MP board वार्षिक परीक्षा सत्र 2022-23 कक्षा आठवीं विषय हिंदी विशिष्ट के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर डाउनलोड करें। बहुविकल्पीय प्रश्न, सही विकल्प का चयन कर लिखे। प्रश्न क्रमांक एक से दस तक रहेगा। प्रत्येक प्रश्न यहाँ पर एक अंक का है। प्रश्न क्रमांक एक, माँ वीणा वादिनी से तात्पर्य किस देवी से है? ऑप्शन दिया है माँ दुर्गा, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती, माँ अन्नपूर्णा। उत्तर क्या होगा? माँ सरस्वती। उसके बाद बात करते हैं आपका अगला प्रश्न, नौ नभ के नव विहग वृंद को पंक्ति में अलंकार है। यमक अलंकार, अनुप्रास अलंकार, श्लेष अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार। तो पंक्ति को पहचान कर अलंकार बताना, इसमें कौन सा अलंकार है? नौ नभ के नव विहग वृंद को यहाँ पर है अनुप्रास अलंकार। फिर है आपका तल्लीन में उपसर्ग है। तल्लीन में कौन सा उपसर्ग है? तत्, तल, तल, तल्ली। तो यहाँ पर है आपका तत्, तत् उपसर्ग है। फिर है आपका चौथा प्रश्न, प्रख्यात संतूर वादक थे अलाउद्दीन खां, कुमार गंधर्व, तानसेन, बिस्मिल्लाह खां। तो इसका उत्तर है अलाउद्दीन खां। ये उत्तर आपका आएगा ऑप्शन नंबर अ। फिर बात करते हैं आपके पांचवा प्रश्न, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी डैश पंक्ति किस कवि की है? सूर, तुलसी, रैदास, मीराबाई। उत्तर आएगा इसका रैदास, ऑप्शन नंबर स। फिर आपका छठवां प्रश्न, हृदय भर आना मुहावरे का अर्थ है प्यास बुझाना, दुखी होना, खुशी होना, इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर आएगा इसका दुखी होना। फिर बात करते हैं आपके सातवां प्रश्न का, तो गीता में कुल कितने श्लोक है? पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ। तो उत्तर आएगा सही सात सौ, ऑप्शन नंबर स। फिर आपका आठवां प्रश्न, सम्राट विक्रमादित्य ने डैश संवत का प्रचलन प्रारंभ किया था। शक, ईस्वी, विक्रम, इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर आएगा सम्राट विक्रमादित्य ने विक्रम संवत का प्रचलन प्रारंभ किया था।
बात करते हैं नौवां प्रश्न, इतिहास से संबंधित शब्द के लिए प्रयुक्त होगा ऐतिहासिक, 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 ऐतिहासिक। उत्तर आएगा इसका ऐतिहासिक। तो ये आपका उत्तर रहेगा। बात करते हैं आपके दसवां प्रश्न, सिर घोट मोट पर चुटिया थी, लहराती थी, तोंद लटक कर घुटनों को छू जाती, पंक्ति में कौन सा रस है? तो यहाँ पर दिया गया चार रसों का, अद्भुत रस, हास्य रस, शांत रस, करुण रस। उत्तर आएगा इसका हास्य रस। बात करते हैं आपके लघु उत्तरीय प्रश्न 11 से 20 तक के रहेगा। लघु उत्तरीय प्रश्न जो तीन अंकों का पूछा जाएगा। नौ नभ के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो उत्तर आएगा नौ नभ के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि सभी प्राणी नए भारतवर्ष की रचना करें और उन्हें इस निर्माण में सभी नए साधन प्राप्त हो। बाली को क्या वरदान प्राप्त था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। बाली को ऐसा वरदान प्राप्त था कि जो भी उसके सामने आता उसकी आधी ताकत शक्ति उसमें आ जाती थी। इस कारण बाली अपने सामने आए हुए व्यक्ति को आसानी से पछाड़ देता था। मोस्ट आईएमपी प्रश्न है ये। सरस्वती किस संगीतज्ञ के गले में विराजमान मानी जाती है? उत्तर देखते हैं यहाँ पर सं-, संगीतज्ञ लता मंगेशकर के गले में सरस्वती स्वयं विराजमान मानी जाती है। उसके बाद है डॉक्टर चंद्रा को सामान्य ज्वर के बाद कौन सी बीमारी हो गई थी? मोस्ट आईएमपी ये भी प्रश्न आपका पूछा जा सकता है एग्जाम पर। डॉक्टर चंद्रा को सामान्य ज्वर के बाद पक्षाघात की बीमारी हो गई, जिससे गर्दन के नीचे उसका सर्वांग अचल हो गया। मुफ्तखोरों के सरताज किसे कहा गया है? उत्तर आएगा मुफ्तखोरों के सरताज मुक्तानंद को कहा गया है, जो किसी भी वस्तु को प्राप्त करने के लिए पैसा खर्चा करना नहीं चाहते, वे मुफ्त में प्राप्त वस्तुओं का आनंद उठाते हैं। बात करते हैं आपके सोलहवें प्रश्न की, तो यहाँ पर पूछा गया है पटना के पास किन किन नदियों का संगम हुआ है? तो ये भी प्रश्नों को आपको तैयार करना है। पटना के पास गंगा, सोन और गंडक नदियों का संगम हुआ है। अमृता देवी का नारा क्या था? उत्तर आएगा मोस्ट आईएमपी ये प्रश्न है आपके। अमृता देवी का नारा क्या था? पेड़ों से लिपटकर वह कहती रही, सिर साटे पर रुक रहे तो भी सस्तो जान, यही अमृता देवी का नारा था। मोस्ट आईएमपी ये प्रश्न है। उसके बाद है आपका वृद्धा मंदिर के पास क्या काम करती थी? वह बूढ़ी औरत मंदिर के पास उसके दरवाजों पर फूलों की माला बेचा करती थी। बात करते हैं आपके उन्नीसवां प्रश्न, महेश्वर का प्राचीन नाम क्या है? तो महेश्वर का प्राचीन नाम महेश्वरी अथवा माहिष्मती है, ये भी आपको पूछा जा सकता है, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। राजा के प्रथम दो महलों में जो दो लोग मिले वे कौन थे? उत्तर देखते हैं। राजा के प्रथम दो महलों में जो दो लोग मिले उनमें से क्रमशः सत्रह अट्ठारह वर्ष का एक युवक और उन्नीस बीस वर्षीय अद्वितीय सुंदर कन्या थी। तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसको आप तैयार कर ले। बात करते हैं आपके दीर्घ उत्तरी प्रश्न 21 से लेकर 25 तक रहेगा। कवि माँ सरस्वती से क्या वरदान चाह रहा है? उत्तर देखते हैं इसका। बड़ा उत्तर आपको लिखना है, पाँच अंकों का एक प्रश्न रहेगा। कवि माँ सरस्वती से वरदान चाहता है कि संपूर्ण भारतवर्ष में स्वतंत्रता की नई भावना का अमर मंत्र भर जाए, प्रत्येक व्यक्ति के हृदय से विभिन्न स्तर से अज्ञान का अंधकार दूर हो जाए तथा सर्वत्र ज्ञान की ज्योति का झरना बहने लगे, मन के विकार दूर हो जाए, अज्ञान का अंधकार नष्ट हो जाए तथा समस्त संसार ज्ञान के प्रकाश से चमक उठे। संपूर्ण भारत नई गति प्राप्त करके गीत और छंद के क्षेत्र में नवीनता प्राप्त करे। प्रत्येक कंठ में मधुर स्वर नए बादल की गंभीर और कल्याणकारी गर्जना के समान उठने लगे। कविता और गीत के आकाश के स्वतंत्र वातावरण में नए जन्मे पक्षियों के समान नए कवि और गीतकार अपने नए पंखों गीतों के सहारे उड़ान भरने में समर्थ हो जाए। इस तरह हे सरस्वती देवी, ऐसे उन नए कवियों को स्वतंत्रता का नया स्वर प्रदान कर दे। ये आपका इक्कीसवां का उत्तर रहा। फिर आपका है सामने वाली आधी ताकत अपने में खींच लेने की शक्ति हमें सब में है, कैसे, ये आपको उत्तर करना है। तो यहाँ से आप ये उत्तर को याद कर ले। मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न ये पूछा आपको जा सकता है, तो ये उत्तर यहाँ से आप देख सकते हैं, पॉज कर ले, स्क्रीनशॉट ले ले। बात करते हैं आपके अगला प्रश्न तेईसवा, जहाज का पक्षी किस बात का प्रतीक है? आशा स्पष्ट कीजिए। आईएमपी प्रश्न ये पूछा जाता है आपके परीक्षा पर। जहाज का पक्षी भगवान कृष्ण रूपी जहाज पर स्थल के दूर या समीप होने की जानकारी देने वाले पक्षी रूप भक्त है। जिस तरह समुद्र से यात्रा करने वाले जहाज से जमीन किधर है और कितनी दूर है इसकी जानकारी लेने के लिए पक्षियों को छोड़ा जाता था, जब ज़मीन कहीं नहीं दिखती और ज़मीन पक्षियों की पहुंच से बाहर होती थी तो पक्षी लौटकर जहाज़ पर ही आ जाते थे। यदि ज़मीन दूर या समीप होती तो पक्षी उसी दिशा में उड़ते हुए चले जाते थे और ज़मीन ही उनकी शरण स्थल बन जाती थी। नाविक भी जहाज़ को उसी दिशा में खेने लग जाते थे। उस ज़मीन पर जाकर जहाज़ अपना लंगर डाल देता था। यह उस समय होता था जब कुतुबनुमा आदि दिशा सूचक यंत्रों का आविष्कार नहीं हुआ था। इस पद में कवि ने अपने आप को जहाज के पक्षी भक्त के रूप में चित्रित किया, जो बार बार सभी की ओर से निराश होकर श्री कृष्ण के चरणों रूपी जहाज पर शरण प्राप्त करता है। फिर बात करते हैं चौबीसवां प्रश्न, बाढ़ पीड़ितों की क्या क्या आवश्यकता होती है, उसे किस तरह सहयोग दिया जा सकता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बच्चों, ये प्रश्न को आपको अपने शब्दों में लिखना है और अच्छे से याद भी कर लेना है। बाढ़ पीड़ितों की सबसे पहली आवश्यकता होती है उन्हें सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने की, उनसे संबंधित सामान को उनके पास पहुंचाने की, उस समय उन्हें भोजन, पानी, कपड़े आदि प्राप्त कराने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा उन्हें दवाइयों की आवश्यकता होती है, क्योंकि बाढ़ आ जाने से पानी फैलने वाले अनेक रोग उत्पन्न हो जाते हैं। उन रोगों का इलाज तुरंत आवश्यकता होती। इन बाढ़ पीड़ितों को रेड क्रॉस और वॉलंटियर्स सहायता पहुंचाते। कुछ स्थानीय संस्थाएं व देश की सेना और स्वयंसेवी संस्थाएं भी इस कार्य में सबसे अधिक कार्य करती है। बाढ़ पीड़ितों के लिए अन्न, वस्त्र, औषधि आदि एकत्र कर उसमें बांट दिया जाता है। तो इस तरह से आपके पेपर्स होंगे। सभी प्रश्नों को आपको याद कर लेना है। इस तरह से आपके पेपर रहेंगे। Thank you so much.